हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ दूसरा चैनल भी है FREE STOCK MARKET CLASSES, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके यहाँ पे भी जरूर ऑल को सिलेक्ट कर लेना। सो, इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो, दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे कल के दिन तो हम लोगों ने बहुत बड़ी तबाही देखी थी, हर स्टॉक यहाँ पे गिर रहा था, राइट। बट गिरने में भी कोई सीमा होती है, दो परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट, सात, आठ परसेंट, ठीक है। बट अगर हम लोग देखते कि लोअर सर्किट ही लग गया बहुत ही बड़े स्तर के ऊपर, बीस बीस परसेंट की गिरावट कल के एक दिन के हिसाब से। एंड उसके पहले भी अगर देखें तो स्टॉक दस दस परसेंट गिरते ही जा रहा है। सो वहाँ पे हम लोग को कोई ना कोई बड़ा रीज़न देखने को यहाँ पे मिलता रहता है। सो दोस्तों इतनी बड़ी जो तबाही हम लोग को कल के दिन एक स्टॉक में देखने को यहाँ पे मिली थी, आप देख सकते हो लगभग कल के दिन बीस परसेंट था। अगर आप ओवरऑल यहाँ पे गिरावट देखोगे तो एक महीने छः महीने से अगर आप शुरुआत करोगे तो ये देखिए कितनी बड़ी गिरावट हम लोग को देखने को मिली थी, लगभग तीस पैंतीस परसेंट की गिरावट है। अगर आप लोग एग्जैक्टली कैलकुलेट करोगे, ये देखिए किस तरीके से यहाँ पे ये स्टॉक यहाँ पे गिरा था, तो उसके पीछे का असली रीज़न सामने आ चुका है। देखिए स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में रहे या ना रहे, बट आप लोगों को ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि कंपनी क्या प्लान कर रही है और किस तरीके का हम लोगों को दो बड़े कंपनीज के बीच में फाइटिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो दोस्तों यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ ZOMATO से रिलेटेड। यस, ZOMATO जैसे मैंने आप लोगों को कहा मेरे पोर्टफोलियो में तो अभी नहीं है, फ्यूचर में हो सकता है क्योंकि मुझे इसका बिजनेस बहुत अच्छा लगता है। अभी खरीदना मुझे अगेन वही चीज़ लग रही है, मैं जब तक कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं होती या फिर ब्रेक इवन के करीब धीमे धीमे करके आगे नहीं बढ़ती तब तक इसमें निवेश करना मुझे थोड़ा रिस्की यहाँ पे लग रहा है। सो यहाँ पे एक बहुत बड़ी खबर यहाँ पे सामने आ चुकी है जिसका नॉलेज आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे पता होना चाहिए। सो क्यों इतना ज़बरदस्त ZOMATO यहाँ पे गिर रहा है दोस्तों, तो चलिए अभी उसकी रीज़न के ऊपर आ जाते हैं। सो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि इंडिया की अगर मैं बात करूँ, सिर्फ इंडिया की, तो यहाँ पे ये जो बिजनेस है ZOMATO का, कौन सा खास बिजनेस है, फूड डिलीवरी। यस, डिलीवरी के तो अलग-अलग बिजनेसेस चलते रहते हैं। फूड को डिलीवर करने वाला अगर हम लोग बिजनेस की अगर हम लोग बात करें तो आपको मैं बताना चाहूँगा इंडिया का पूरा जो मार्केट साइज है दोस्तों फिलहाल चार से पाँच अरब यूएस डॉलर है। इतना बड़ा बिजनेस है आज के हिसाब से, ठीक है। और दोस्तों ये बताया जा रहा है, एक बहुत बढ़िया रिपोर्ट सामने आ चुकी है कि आने वाले नेक्स्ट मतलब पाँच साल के बाद अगर हम लोग बात करें, यही मार्केट लगभग बीस अरब डॉलर तक यहाँ पे होने वाला है। मतलब आप लोएस्ट लेवल हाईएस्ट लेवल पकड़ लो तो वहां से चार से पांच गुना इस इंडियन मार्केट का फूड डिलीवरी का साइज बहुत बड़ा होने वाला है, चार से पांच गुना। सो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों। एंड इसके चलते दोस्तों कि यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो फूड डिलीवरी वाली जो कंपनीज है ना, वो ज़्यादा से ज़्यादा इंडियन मार्केट्स को, उनके जो कस्टमर है उसको कैप्चर करने की कोशिश कर रही है। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि एक बार अगर आप किसी पर्टिकुलर ऐप के थ्रू अगर आप फूड डिलीवर करना स्टार्ट कर दिए एंड उसकी अगर आपको आदत लग गई तो ईजिली हम लोग दूसरे ऐप के और या फिर किसी थ्रू से अगर हम लोग बात करें, दूसरे एप्लीकेशन से हम लोग इजीली स्विच नहीं होते हैं, हम लोग उसी से बाद में चीज़ें काम चलाना शुरू कर देते हैं, राइट। तो इसीलिए यहाँ पे क्या किया जा रहा है कि दो बड़े दिग्गज कंपनी फूड डिलीवरी वाले, यस दोस्तों यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ ZOMATO के साथ साथ SWIGGY. एंड दोस्तों ये जो कल के दिन ZOMATO में हम लोग को गिरावट देखने को मिली थी, देखिए पूरा बाजार डाउन ही था, वो तो रीज़न है ही, बट SWIGGY का भी तड़का लग गया। तो ऐसा एक बहुत बड़ा न्यूज़ यहाँ पे सामने आया है, वो मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि फूड डिलीवरी का जो बाजार है अभी का 4 से 5 अरब डॉलर का, वो आगे जाके 20 अरब डॉलर हो जाएगा, 4-5 गुना हो यहाँ पे हो जाएगा। एंड इस बाजार को कैप्चर आइदर ZOMATO करेगा या फिर SWIGGY करेगा, यही चल रहा है अभी करंटली। अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि दोनों 45-45% मार्केट कैप्चर करके रखे हुए हैं, मतलब 90% इनके पास है, 10% बाकी लोग आप लोग पकड़ लो। सो यहाँ पे मतलब जो युद्ध यहाँ पे इन दोनों में होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, इसी के चलते हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। इसी के चलते मतलब देखिए अगर यहाँ पे ZOMATO का राइवल कौन है, SWIGGY, अगर इससे रिलेटेड कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ गई तो ZOMATO के लिए तो वो नेगेटिव रहेगी, एंड वाइस वर्सा कि ZOMATO के लिए पॉजिटिव रहेगी तो SWIGGY के लिए नेगेटिव। अभी SWIGGY तो बाजार में लिस्ट नहीं है, तो इसलिए हम लोग को वहाँ पे क्या रिएक्शन रहेगा वो तो देखने को नहीं मिलेगा, बट ZOMATO तो लिस्टेड है, तो इसलिए हम लोगों को SWIGGY से रिलेटेड अगर कोई भी बढ़िया न्यूज़ सामने आती है तो ZOMATO की पिटाई होती हुई देखने को यहाँ पे मिलती है। एटलीस्ट प्रेशर तो रहता है, एंड प्लस बाजार भी यहाँ पे गिर रहा था तो और भी यहाँ पे हम लोग को प्रेशर देखने को यहाँ पे मिला। सो दोस्तों न्यूज़ क्या है? सो दोस्तों न्यूज़ ये है कि आप सभी लोगों को पता है कि अगर आप बिजनेस करते हो दोस्तों, ठीक है, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वैल्यूएशन, राइट। आप एग्जैक्टली वैल्यूएशन तो निकाल नहीं सकते, राइट, एग्जैक्ट, क्योंकि वैल्यूएशन फ्लक्चुएट होती रहती है कि आपका बिजनेस कैसा चल रहा है, उसका पोटेंशियल क्या है, उसकी ग्रोथ क्या है, आगे जाके कितना मल्टीपल से वो मतलब एक्सपांड कर सकता है, उसके हिसाब से आपका वैल्यूएशन निकाला जाता है, राइट। सो दोस्तों वैल्यूएशन की अगर हम लोग बात करें तो SWIGGY का जो वैल्यूएशन निकाला गया था छः महीने पहले, छः महीने पहले SWIGGY का जो वैल्यूएशन निकाला गया था फॉर एग्जांपल एक्स, तो दोस्तों अभी यहाँ पे छः महीने पहले मतलब अभी की अगर हम लोग बात करें मतलब छः महीने बाद उसी का वैल्यूएशन दोस्तों टू एक्स हो चुका है, मतलब दुगना हो चुका है। और ये हम लोगों को कैसा पता चला दोस्तों, क्योंकि कोई भी कंपनी को अगर हम लोगों को वैल्यूएशन निकालना है तो वो फंड रेस करती है। आपको पता है कि इक्विटी आपको देना पड़ता है या फिर डेप्ट के थ्रू आप करते हो, तो इक्विटी जितना डाइल्यूट करोगे आप लोग, सामने वाले को इक्विटी ऑफर करोगे तो वो कितना आप लोगों को पैसा यहाँ पे देता है एंड आप कितना स्टेक अपने कंपनी में देते हो, उसके हिसाब से आपकी कंपनी का वैल्यूएशन निकाला जाता है कि आपकी कंपनी का वर्थ कितना है। लेट से एग्जांपल कि अगर आपने फंड जुटा दिया फॉर एग्जांपल 1 करोड़ का एंड इसके बदले आपने 1% इक्विटी दी, मतलब आपकी कंपनी की वर्थ है 100 करोड़ रुपए। यस, उस टाइम की अगर हम लोग बात करें, अगर आपकी कंपनी आगे जाके बहुत अच्छा कर रही है एंड नेक्स्ट अगर वापस आपको 1 करोड़ की जरूरत लगी एंड उस वक्त आपने सिर्फ 0.5% की आस्क रखी तो आपकी कंपनी का वैल्यूएशन डबल हो गया, मतलब 200 करोड़ रुपए। तो इसके हिसाब से वैल्यूएशन निकाला जाता है। सो कल के दिन हम लोग को एक ज़बरदस्त रिपोर्ट यहाँ पे देखने को मिली कि यहाँ पे SWIGGY ने फंड रेजिंग की है। यस, और वो कितने की की है दोस्तों, तो 70 करोड़ यूएस डॉलर की इतनी बड़ी फंड रेजिंग यहाँ पे उन्होंने की है। बहुत ही मल्टीपल इन्वेस्टर हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में आप बता देना कि कौन-कौन से इन्वेस्टर के थ्रू इन्होंने पैसा उठाया। 2 सेकंड का काम है, किसी भी वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो आपको मिल जाएगा, बट एटलीस्ट मैं चाहता हूँ कि आप इतना तो कष्ट उठाए, राइट। कितना, 70 करोड़ यूएसडी इतना SWIGGY ने फंड यहाँ पे उठाया है। एंड दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहूँगा, इसके चलते फंड उठाया ना, तो इसके चलते उनका नया वैल्यूएशन यहाँ पे सामने आ चुका है, वो है लगभग 10.7 अरब यूएसडी। यस, जैसे मैंने आप लोगों को कहा 6 महीने पहले का जो वैल्यूएशन था लगभग 5 अरब यूएसडी के आसपास हुआ करता था, एंड अभी 10.7, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना ज़बरदस्त यहाँ पे हम लोगों को जंप SWIGGY ने करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड दोस्तों अभी बताया जा रहा है कि वैल्यूएशन के हिसाब से, परफॉर्मेंस के हिसाब से SWIGGY नंबर 1 हो चुका है एंड ZOMATO नंबर 2 हो चुका है फूड डिलीवरी के मामले में, राइट। मैं अगेन कह रहा हूँ वैल्यूएशन एक डिस्प्यूटेबल चीज़ रहती है, यहाँ पे फ्लक्चुएट होती रहती है, बट फिलहाल SWIGGY ने ZOMATO को ओवरटेक करी है। यहाँ पे वैल्यूएशन के हिसाब से जहाँ से उन्होंने फंड रेज किया उसके हिसाब से उनका जो नया वैल्यू निकल के आ चुका है, उसके हिसाब से जो ZOMATO का वैल्यू है वो 10 के ऊपर तो नहीं है, 10 के नीचे है, एंड इनका जो वैल्यूएशन है नया वाला वो 10 के ऊपर चला गया है। तो इसीलिए SWIGGY अभी नंबर 1 देखने को मिल रहा है एंड ZOMATO नंबर 2। तो ये एक प्रेशर हम लोग को बाजार में यहाँ पे जा रहे होते हुए देखने को यहाँ पे मिला। अभी SWIGGY लिस्टेड नहीं है इसलिए हम लोग को कोई उसका रिएक्शन देखने को नहीं मिला। ZOMATO लिस्टेड है तो उसकी पिटाई होती हुई देखने को मिली क्योंकि कॉम्पिटिटर आगे बढ़ते चला जा रहा है। सो 45-45% दोनों मार्केट कैप्चर करते हैं, बट अगर SWIGGY ऐसा ही बढ़ता रहा तो ZOMATO के लिए वो सिरदर्द वाली बात यहाँ पे हो सकती है। Then दोस्तों आप लोग ये भी सोचोगे कि यहाँ पे इतना ज़्यादा पैसा उठाया है, राइट, 70 करोड़ यूएसडी किसने, SWIGGY ने उठाया, तो ऐसा ही थोड़ी ना देंगे इन्वेस्टर पैसा कि आप उस पैसे का करोगे क्या, ये तो पूछते हैं। सो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे फूड डिलीवरी का तो इनका बिजनेस है, तो उसमें इस पैसे का वो इस्तेमाल करने वाले और भी एक्सपांड होने की बात करें, और भी अच्छे टेक्नोलॉजीज, और भी वो अलग-अलग इन्वेस्टमेंट करेंगे, डिलीवरीज को और भी फास्ट कैसे क्विक किया जा सकता है, इसके रिलेटेड वो इस पैसे का इस्तेमाल करने वाले हैं। एंड प्लस ग्रॉसरी की अगर हम लोग बात करें तो उसके डिलीवरी के लिए भी यहाँ पे इस पूंजी का इस्तेमाल होने वाले, जहाँ से ZOMATO ऑलरेडी हम लोगों को ग्रोफर से आउट होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो नो डाउट SWIGGY बहुत ही बड़े पैमाने के ऊपर हम लोगों को यहाँ पे स्केल अप होते हुए देखने को मिल रहा है, एक्सपांड होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इसके चलते जिसका जो कॉम्पिटिटर है ZOMATO, वो फिलहाल हम लोग को शांत देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो इसीलिए जो आगे फ्यूचर में जो बाजार आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, 4 से 5 टाइम का बाजार देखने को मिल रहा है, जो आगे जाके 20 के आसपास होने वाले, 4-5 गुना बड़ा होने वाला है। तो आज जो सबसे ज़्यादा मार्केट कैप्चर करने के लिए हलचलें क्रिएट करेगा, वही आगे जाके ये इतना बड़ा इंडिया का फूड डिलीवरी का बाजार कैप्चर कर पाएगा। एंड कल के दिन यहाँ पे SWIGGY ने जिस तरीके की खबर सामने आई कि ये अभी नंबर 1 यहाँ पे हो चुके हैं वैल्यूएशन के हिसाब से, नया जो उन्होंने फंड रेजिंग किया है उसके हिसाब से, तो ZOMATO में हम लोग को वो प्रेशर देखने को यहाँ पे मिला है।
सो, ये मेन रीजन था दोस्तों जिसके चलते हम लोग को ZOMATO में एक्स्ट्रा तड़का लगते हुए देखने को मिला, जिसका पीछे का रीजन था SWIGGY. सो दोस्तों अभी देखना पड़ेगा कि ZOMATO यहाँ पे इससे रिलेटेड अभी और क्या स्ट्रेटेजीज इस्तेमाल यहाँ पे करते हैं। ऑलरेडी वो बाजार से इतना ज़बरदस्त फंड उठा ही चुके हैं आईपीओ के थ्रू, तो आप लोग ज़बरदस्त पैसा उठाते हो। एंड इसीलिए अगर आप देखोगे इनके रिजल्ट देख लेना, सब कुछ माइनस में देखने को मिलेगा। क्यों इतना वो लॉस खा के भी आगे बढ़ रहे हो, ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। सर ये ZOMATO पेटीएम इतना लॉस करके भी आगे, क्रेड की अगर हम लोग बात करें आपको पता है वो तो लिस्टेड नहीं है, बट स्टिल ये लॉस करके भी फिर क्या बिजनेस क्या करते हैं दोस्तों। बिजनेस वही है कि वो मार्केट को कैप्चर करने की कोशिश करते हैं। एक बार मार्केट उनके चंगुल में आ गया फिर अल्टीमेटली उन्हीं का मतलब पूरा राज्य है, आप ऐसा भी बोल सकते हो। बेस्ट एग्जांपल जियो है। जियो ने पहले क्या किया, फ्री किया, पूरी तरीके से लोगों की आदत लगवा दी। एंड उसके बाद जो डेटा आपको पूरे महीने का मिलता था एक जीबी का, राइट, वो आप लोगों को पर डे यहाँ पे देना स्टार्ट किया। तो उसके बाद लोग जिस तरीके से शिफ्ट हुए, आप वोडाफोन की हालत देख सकते हो। तो ये कंपटीशन एकदम कट टू कट रहता है, थोड़ा भी अगर आप पीछे चले गए तो फिर मतलब आपका दी एंड भी हो सकता है, क्योंकि ये नए चीज़ें रहती है यहाँ पे एंड आपके पास पैसा भी लिमिटेड होता है। तो इसीलिए दोस्तों ZOMATO जैसी कंपनी ये जो जिस बिजनेस में है वो बहुत ही कांटे की टक्कर वाला बिजनेस है, राइट। एंड इसीलिए यहाँ पे ZOMATO लॉस के ऊपर लॉस करते ही जा रहा है। जो ZOMATO के जो बड़े इन्वेस्टर है ना दोस्तों, वो ये नहीं देख रहे कि कंपनी का प्रॉफिट वो तो आएगी भी नहीं, वो ये देखेंगे सेल्स। अगर एक बड़ा इन्वेस्टर है वो ये देखेगा ZOMATO के ऊपर ये प्रेशर डालेगा कि भाई अपने सेल्स बढ़ाओ, हमें पता है कि आपके खर्चे बहुत होंगे, आप करो खर्चे, जमकर खर्चे करो, बट अपने सेल्स बढ़ाओ, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचो। जो लोग ZOMATO यूज़ नहीं कर रहे हैं उनको यूज़ करवाने लगाओ एंड वहाँ से आपके पास पैसा धीमे धीमे आना चाहिए। एंड आगे जाके जब मार्केट बहुत बड़ा होगा फिर ये आपसे बहुत ज़्यादा चार्ज लेना स्टार्ट करेंगे एक टाइम के बाद, फिर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। फिर ZOMATO एंड SWIGGY बिल्कुल सेम रहेंगे जैसे कि एयरटेल एंड जियो, फिर आप इधर जाओ या फिर उधर जाओ, दोनों कंपनियां कमाएगी। तो ये फिलहाल ये मॉडल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट पर्सनली इन्वेस्ट करने के लिए मुझे ऐसा लगता है कि कंपनी प्रॉफिट में तो यहाँ पे आनी चाहिए, वरना इस तरीके के इंसिडेंट्स हम लोग को बार-बार देखने को यहाँ पे मिलते रहते हैं। कौन से इंसिडेंट्स कल आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी बड़ी गिरावट थी एंड वो भी खास करके ऑलरेडी स्टॉक इतना गिर के आया था एंड प्लस एक्स्ट्रा 20% का सर्किट लगा, तो इस तरीके के एक्टिविटीज़ देखने को मिल जाते हैं। सो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को यहाँ पे मिला होगा और जो होमवर्क दिया आप लोगों को जरूर बता देना कि SWIGGY ने फंड रेजिंग कौन से इन्वेस्टर्स के थ्रू से यहाँ पे की है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। इवन दो हम लोगों के पास वो कंपनीज नहीं रहेंगे, शेयर्स नहीं रहेंगे, फिर भी ये नॉलेज आप लोगों के पास होना चाहिए अगर आप STOCK MARKET में आगे एज ए इन्वेस्टर अपनी जर्नी को लॉन्ग टर्म लेके जाना चाहते हो तो। सो वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।